दोस्तों, हम सभी को सिखाया जाता है कि स्कूल जाओ, कॉलेज डिग्री लो, एक अच्छी जॉब करो, बहुत मेहनत करो, पैसा कमाओ और उन पैसों को सेव और थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करते रहो ताकि आप 60 साल की एज तक आराम से रिटायर हो सको और अपनी बची कुची लाइफ को एंजॉय कर पाओ। अब ज़्यादातर लोग अपनी लाइफ इसी प्लान के अकॉर्डिंग जीते हैं। पर अगर हम आपको बताएँ कि एक ऐसा रास्ता भी है जिसपे चल के आप बाकियों से जल्दी रिच बन सकते हैं, वो सभी चीज़ें पा सकते हैं जो आप चाहते हैं और अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं यंग एज में ही बिना अपने सिक्सटीएथ बर्थडे का वेट करे तो आपको कैसा लगेगा? वेल, इस रास्ते को American author and millionaire M J DeMarco millionaires fast lane कहते हैं और आज हम उन्हीं की book the millionaire fast lane से इसी सीक्रेट को आपके साथ शेयर करेंगे कि कैसे आप अपनी यंग एज में ही एक मिलियनेयर बन सकते हो। क्योंकि दोस्तों, ये बुक हमारी खुद की मोस्ट फेवरेट बुक्स में से एक है, जिसने हमारा माइंडसेट भी चेंज कर दिया था और हम चाहते हैं कि ये आपकी लाइफ में भी वैल्यू ऐड करे। तो आइए जानते हैं। Number one, road maps to wealth. Author बताते हैं कि फाइनेंशियल सक्सेस अचीव करने के तीन रास्ते होते हैं, साइड वॉक, स्लो लेन और द फास्ट लेन. इन रास्तों पर इंसान भरोसा करके अपने करियर और पैसों से रिलेटेड सारे बड़े डिसीजंस लेता है। पहला होता है the side walk. Side walk के रास्ते पर चलने वाले लोग जितना कमाते हैं वो सारा ही खर्च कर देते हैं, जो कि शॉर्ट टर्म प्रेशर्स में फंस के रह जाते हैं और अपनी मंथली इनकम और सैलरी के भरोसे ही अपनी लाइफ बिताते हैं। और जब अचानक उनकी लाइफ में कोई इमरजेंसी आ जाती है, जैसे कोई बीमारी होना या एक्सीडेंट हो जाना या बहुत ज़्यादा पैसों की नीड होना, तो उनके पास बिल्कुल पैसा नहीं होता। फिर वो दूसरों से पैसे उधार लेते हैं, बैंक से लोन लेते हैं और खुद को और भी प्रॉब्लम में डाल लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि साइड वॉक रास्ते पर चलने वाले लोग बहुत गरीब ही होते हैं, बल्कि बहुत हाई सैलरी वाले लोग भी इसी रास्ते पर चलते हैं, जिसमें वो बहुत ज़्यादा पैसा कमाते तो हैं, पर साथ ही उससे भी ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं महँगी गाड़ी, फ़ोन, वेकेशन एटसेट्रा में। जैसे कि हम सब कितने फ़ेमस लोगों के बारे में सुनते हैं जो बहुत अमीर हुआ करते थे और बैंकरप्ट हो गए। अब दूसरा रास्ता है द स्लो लेन. इस रास्ते से अपनी लाइफ में आगे बढ़ने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। हम अपनी आधी लाइफ पैसा बचाने में लगाते हैं। कुछ भी खरीदने के लिए हम सेल का वेट करते हैं, सस्ती से सस्ती चीजों में एडजस्ट करते हैं ताकि एक दिन हम काम करना बंद कर सकें और अपने सेव करे हुए पैसों को एंजॉय कर सकें। पर जब तक वो टाइम आता है हम बूढ़े हो चुके होते हैं, जहां हमारी सेविंग हमारे ड्रीम्स नहीं बल्कि हमारे हॉस्पिटल बिल्स या हमारे बच्चों की फ़ीस में जा रही होती है। या हो सकता है कि उन पैसों को एंजॉय करने के लिए हमारे पास एनर्जी ही ना बचे और हम व्हील चेयर पर हों। बट एक बात है, ये रास्ता साइड वॉक से बहुत ज़्यादा बेटर है। हाँ, इस रास्ते में भी सक्सेस की 100% श्योरिटी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, जैसे मार्केट क्रैश हो जाना, मेजर फैमिली प्रॉब्लम्स, जॉब छूट जाना या हेल्थ प्रॉब्लम्स, जहां आपको साइड वॉकर्स की तरह लोन नहीं लेना पड़ सकता, बट आपकी सेविंग्स तो खत्म हो सकती हैं। और लोग इस बात को जानते हैं कि ये रास्ता आसान हो सकता है, इसीलिए ज़्यादातर लोग इसी रास्ते पर चलते हैं। बट प्रॉब्लम यह है कि ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते कि इससे बेटर और फास्ट एक तीसरा रास्ता भी है और वो है द फास्ट लेन. वेल, ये वही रास्ता है जिस रास्ते पर चलकर ऑथर सिर्फ़ 37 की एज में एक मिलियनेयर बनकर रिटायर भी हो गए, जिसके बारे में आपको भी पता होना चाहिए। फास्ट लेन का सीधा मतलब होता है एक बिज़नेस क्रिएट करना, और वो हर पर्सन जो अपनी यंग एज में ही अमीर बना है, उसने किसी ना किसी तरह का बिज़नेस क्रिएट करा ही है। उन लोगों को छोड़कर जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फ़ेमस थे या जो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं।
दोस्तों, एक बिज़नेस आपको अपनी लाइफ पर पूरा कंट्रोल देता है। आपके पैसों से लेकर आपके मोस्ट वैल्यूएबल एसेट टाइम पर भी आप सब कुछ अपने हिसाब से कर सकते हो। बट ध्यान रहे, फास्ट लेन का मतलब जल्दी से जल्दी अमीर बनना है, ना कि आसानी से अमीर बनना। जैसे ऑथर ने अपने बिज़नेस को लॉन्च करते टाइम दिन के 12 घंटे, वीक के पूरे सात दिन तक काम किया। बट कुछ सालों तक मेहनत करके वो वीक में कुछ घंटे काम करते थे, फिर भी एक एवरेज जॉब से बहुत ज़्यादा अर्न करते थे। Number two work the process हर कोई जल्दी से जल्दी अमीर बनना चाहता है। इसीलिए लोगों का यह मानना है कि जल्दी अमीर बनना एक इवेंट की तरह होता है। जैसे उस टाइम जो भी चीज़ पॉपुलर होती है, उन्हें लगने लगता है कि वो उस एक चीज़ से बहुत जल्दी अमीर बन सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल 20 साल पहले जिन लोगों ने रियल एस्टेट और टेक स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट किए थे, वो आज बहुत सक्सेसफुल है। पाँच साल पहले जिन लोगों ने ब्लॉगिंग और फेसबुक एड्स में अपना टाइम दिया, वो आज बहुत रिच हैं। या फिर आज की डेट में जो लोग बिटकॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं या ड्रॉप शिपिंग करके बहुत पैसा कमा रहे हैं, वो लोग फ्यूचर में बहुत सक्सेसफुल होंगे। सक्सेस किसी लॉटरी के जीतने जैसा नहीं है, बल्कि एक खाली ज़मीन पर घर बनाने जैसा है, जहाँ आपको अलग अलग तरह का काम करना पड़ता है और ये सारा काम मिलाकर ही आपका घर कंप्लीट होता है। आपको इसी बात पर बिलीव करना पड़ेगा कि आपकी सक्सेस का रीजन किसी एक फैक्टर से डिसाइड नहीं होगा, बल्कि आपको कॉन्टिन्यूसली काम करते रहना पड़ेगा। नई नई चीज़ें ट्राई करनी पड़ेगी और इसी प्रोसेस पर बिलीव करना पड़ेगा कि एक दिन ये सब कुछ कंबाइन होकर आपके सारे ड्रीम्स को अचीव कर लेगा। Number three DeMarco's five commandments अगर आप एक ऐसा बिज़नेस बिल्ड करना चाहते हो जिससे आप लॉन्ग टर्म में रिच नहीं बल्कि वेल्थी बन पाओ तो आपके बिज़नेस में वेल्थ जनरेट करने का पोटेंशियल होना चाहिए। इसीलिए डी मार्को ने फाइव कमांडमेंट्स बनाए, जिनसे आप ये पता कर सकते हो कि आपके बिज़नेस में वेल्थ क्रिएट करने का पोटेंशियल है या नहीं। First the commandment of control आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन अपने प्रोडक्ट और उसकी प्राइसिंग पर पूरा कंट्रोल रखना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हो तो आपके बिज़नेस का फ्यूचर कभी सही नहीं होगा और आगे चलकर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। Second the commandment of entry जब किसी बिज़नेस को करना इजी हो जाता है तो उसमें कंपटीशन बढ़ जाता है। तो आपका बिज़नेस ऐसा होना चाहिए जिसे हर कोई आसानी से ना कर पाए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक को बिल्कुल स्क्रैच से बनाया था और उनकी खास बात यह थी कि उस टाइम बहुत ही कम लोग थे जो कोडिंग कर सकते थे। इसीलिए एक और फेसबुक बनाना किसी के लिए बहुत मुश्किल था। आपको अपने बिज़नेस में एक्सेप्शनल होना पड़ेगा। कुछ ऐसा करना होगा जो बाकी सबके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो। Number three the commandment of need market में वही बिज़नेस सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं जो आम लोगों की जरूरतों को पूरा करते हैं। क्योंकि यह सच है कि लोग कभी उन चीज़ों पर पैसा खर्च नहीं करते जो आपके या आपके बिज़नेस के लिए सही है, बल्कि वो उन चीज़ों पर पैसा खर्च करते हैं जो उनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपका बिज़नेस किसी की नीड को पूरा कर रहा हो, अदरवाइज़ वो बिज़नेस किसी काम का नहीं। Fourth the commandment of time author कहते हैं to become free we must disconnect our income from our time ज़्यादातर लोगों की इनकम उनके टाइम पर डिपेंड होती है। वो जितना ज़्यादा काम करेंगे, उन्हें उतने ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अगर काम नहीं करेंगे तो पैसे भी नहीं मिलेंगे। इस पे check to pay check trap में फंसने की वजह से ही लोग वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें अपने बिज़नेस को रन करने के लिए हमेशा काम करते रहना पड़ता है। वेल्दी बनने के लिए आपको अपनी इनकम के लिए अपने टाइम पर डिपेंड नहीं होना है। जैसे कि एम जे डिमार्को ने अपनी वेबसाइट लॉन्च करने के कुछ सालों में ही सारे सिस्टम और प्रोसेस को ऑटोमेट कर दिया था, जिस वजह से उनका बिज़नेस उनके बिना भी ग्रो हो रहा था। Fifth the commandment of scale आपको ऐसा बिज़नेस आइडिया चूज़ करना चाहिए जो फ्यूचर में ग्रो हो सके, क्योंकि आप जितना ज़्यादा लोगों तक अपनी रीच पहुंचाओगे, आप उतना ही ग्रो करोगे। फॉर एग्ज़ाम्पल एक कॉफ़ी शॉप या सैंडविच रेस्टोरेंट का बिज़नेस कभी आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देगा, क्योंकि इस बिज़नेस में डेली के कस्टमर की लिमिट बहुत कम होती है। आप एक दिन में अपनी लोकेशन के हिसाब से कुछ ही लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हो। वहीं अगर आप इंटरनेट का यूज़ करके कोई बिज़नेस शुरू करते हो तो वहाँ आपको पहले दिन से ही वर्ल्ड वाइड कस्टमर मिलेंगे और आपके बिज़नेस में ये पोटेंशियल है कि आप एक ही दिन में करोड़ों लोगों तक पहुँच पाओ। नंबर फोर अफेक्ट मिलियंस लोग मिलियनेयर और बिलियनियर तभी बनते हैं जब वो लोगों की लाइफ को बहुत ही बड़े स्केल पर या बहुत ही हाई मैग्नीट्यूड पर अफेक्ट करता है। करोड़ों लोगों को वैल्यू प्रोवाइड करता है। ऑथर इसे लॉ ऑफ़ इफेक्शन कहते हैं, जिसका सीधा सीधा मतलब है अफेक्ट मिलियंस टेक मिलियंस अगर आप मिलियंस लोगों तक पहुँच जाओगे तो आप मिलियनेयर बन जाओगे, जिसे ऑथर डी मार्को अपनी इस प्रॉफिट इक्वेशन से समझाते हैं। Net profit is equal to unit sold यानी कि scale multiply by unit profit यानी कि मैग्नीट्यूड स्केल स्केल का मतलब है एक साथ कई सारे लोगों तक पहुंचना और उन्हें अपनी सर्विस या प्रोडक्ट देना। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप 10 मिलियन पेन्स को सेल करो और एक पेन पर फाइव रुपीस का प्रॉफिट कमाओ तो आपके पास टोटल फाइव करोड़ रुपीस होंगे। मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड का मतलब लोगों को बहुत स्ट्रांगली अफेक्ट करना होता है। उन्हें इतनी ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करनी है कि वो उसके लिए ज़्यादा पे भी करें। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक एंटरप्रेन्योर अपना कोई ऑनलाइन प्रोडक्ट सिर्फ़ ढाई हज़ार रुपए में भी अपने पाँच लाख फॉलोअर्स में से सिर्फ़ पचास हज़ार फॉलोअर्स को भी बेच पाता है, तब भी वो स्टिल एक मिलियनेयर बन जाता है। लेकिन प्रोडक्ट में भी उतनी वैल्यू होनी चाहिए। स्केल इंक्रीज करने से पर यूनिट आप कम प्रॉफिट कमाते हो, बट आप बहुत सारे लोगों से इस प्रॉफिट को अर्न करते हो, जिससे आपकी नेट वर्थ इंक्रीज होती है। वही मैग्नीट्यूड में आप ज़्यादा लोगों को अफेक्ट नहीं करते, बट जितने भी लोगों को आप वैल्यू प्रोवाइड कराते हो, आप उनसे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करते हो, जो आपकी नेट वर्थ इंक्रीज करता है। अगर आप एक सक्सेसफुल बिज़नेस बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको अपना स्केल या फिर अपने मैग्नीट्यूड का इंपैक्ट दोनों में से किसी एक को इंक्रीज करना होगा। जब ऑथर अपनी वेबसाइट पर काम कर रहे थे तो वो इन्हीं दो चीज़ों पर सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे थे कि कैसे वो यूनिट सोल्ड या स्केल को बढ़ा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकते हैं और अपनी यूनिट प्रॉफिट यानी कैसे वो लोगों को और वैल्यू प्रोवाइड करके उनसे ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी summary the millionaire fast lane book की।